आईए आज सुनते हैं कहानी थाती लेखी का है सुभद्रा कुमारी चौहान जी क्यों रोती हूँ इसे नाहक पुछ कर जले पर नमक न छुड़को जरा ठैरो जी भर कर रो भी तो लेने दो ना जाने कितने दिनों के बाद आज मुझे खुल कर रोने का अवसर मिला है मुझे रोने में सुख मिलता है शान्ती मिलती है इसलिए मैं रोती हूँ रहने दो इसमें बाधा ना डालो रोने दो क्या कहा किसके लिए रोती हूँ आह उसे सुनकर क्या करोगी उससे तुमें कुछ लाब ना होगा पूछो ही ना तू अच्छा है, मेरी यह पीड़ा ही तो मेरी संपत्ती है जिसे मैं बड़ी सावधानी से अपने हिरदय में छिपाए हूँ इतने पर भी सुनना ही चाहते हो तो लोग कहती हूँ किन तु देखो जो कहूँ वही सुनना और कुछ न पूछना वे एक धनवान माता पिता के बेटे थे, ईश्वर ने उन्हें अनुपम रूप दिया था जैसा उनका कलेवर सुन्दर था, उससे कहीं अधिक सुन्दर था उनका हुरदय वे बड़े ही नेग दयालू और उदार प्रकृती के पुरुष थे गाउं के बच्चे उन्हें देखते ही खुश हो जाते, बुड़े आशिरवात की वर्षा करते, इस तरियां उन्हें अपना सच्चा भाई और हितु समझती और नौ जवान उनके इशारों पर नाचते थे तत पर यह है कि वे सभी के प्यारे थे और सभी पर उनका स्नहे था मैं उन्ही के गाउं की बहू थी, मेरे पती वही प्राइमरी पाटशाला में मास्टर थे घर में बुड़ी सास थी, मेरे पती थे और मैं, महेंगाई का जमाना था, रुपए 28 में मुश्किल से गुजर होती थी घर के प्राया सभी छोटे मुटे काम हाथ से ही करने पड़ते थे एक दिन की बात है, मैं नई बहा करके आई थी, मैं थी शहर की लड़की वहाँ तो नलो से काम चलता है, भला कुए से पानी भरना मैं क्या जानती मेरी सास मुझे अपने साथ कुए पर पानी भरना सिखा रही थी अचानक देना जाने कहां से आ गए हसकर बोले, क्या पानी भरने की शिक्षा दे रही हो माजी आपने ऐसी अलहड लड़की व्याही ही क्यों, जिसे पानी भरना भी नहीं आता मैंने घूंगट के भीतर ही से जरा समुस्करा दिया सास ने कहा बेटा इसे कुछ नहीं आता, बस रोटी भर अच्छा बनाती है ना पीस ना जाने ना कूटना गोबर से तो इसे जैसे घिन आती है बड़ी मुश्किल से कहीं कंडे थापती है, तो उसके बाद दस बार हाद धोती है हम तो बेटा गरीब आदमी है, हमारे घर में तो सभी कुछ करना पड़ेगा दूसरे दिन मुझे अकेले ही पानी भरने जाना पड़ा मैं रसी और घड़ा लेकर पानी भरने गई, तो जरूर पर दिल धड़क रहा था कि बनता है या नहीं, ना सास थी, साथ में और ना कोई कुए पर ही था मैंने घूंगट खोल लिया और रसी को अच्छी तरह घड़े के मुझ पर बांद कर हुए में डाल दिया डब डब करके बड़ी देर में कहीं घड़े में पानी भरा, उसे मैं खीचने लगी, किसी प्रकार खिचता ही ना था जियों त्यों करके आधी रसी खीच पाई थी, कि वे सामने से आते हुए दिखाई दिये कुआ उनके अहाते के ही अंदर था, और बंगले में जाने का रास्ता भी वहीं से था सामने से वे आते हुए दिखाई दिये लाज के मारे जियों ही मैंने घुंगट सरकाने के लिए एक हाथ से रसी छोड़ी तियों ही अकेला दूसरा हाथ पानी से भरे हुए घड़ी का वजन न संभाल सका जटके के साथ रसी समेट घड़ा कुए में जा गिरा मैं भी गिरते गिरते बची एक मिनट में यह सब कुछ हो गया वे बंगले से कुए के पास आ चुके थे मैं बड़ी घबराई घुंगट उंगट सरकाना सरकाना तो भूल गई जुक कर कुए में देखने लगी मेरे पास तो रसी और घड़ा निकालने का कोई साधन ही ना था निरुपाय हो कातर द्रिष्टी से उनकी और देखा मेरी अवस्था पर शायद उन्हें दया आई वे पास आकर बोले आप घबराई ये नहीं मैं अभी घड़ा निकलवाई देता हूँ फिर कुछ ठहर कर मुस्कराते वे बोले किन्तु आपने ये साबित कर दिया कि आप शहर की एक अलहर लड़की है मैं जरा हसी और अपना घूंगट सरकाने लगी मुझे घूंगट सरकाते देख वे जरा मुस्कराए मैं भी जरा हस पड़ी और कुछ बोली नहीं उनके नौकर आये और देखते ही देखते रसी समेथ घड़ा निकाल लिया गया मैं घड़ा उठा कर अपने घर की तरफ चली शब्दों में नहीं किन्तु कृतग्यता भरी आँखों से मैंने उनसे कहा मैं आपके सुपकार का बदला जीवन में कभी ना चुका सकूंगी करीब पौन घंटा कुए पर लग गया था अम्मा जी की घुड़गियों का डर तो लगा ही था जल्दी जल्दी आई घड़े को घिनाची पर रख रसी को खुटी पर टांगने के लिए मैंने जियों ही हाथ उपर उठाया देखा कि हाथ का सोने का कंगन तो है ही नहीं तुम कहोगी कि पानी भरने वाली और सोने का कंगन यह कैसा मेल यह भी बताती हूँ यह कंगन मेरी मा का था मरते समय उन्होंने अनुरूद किया था कि यह कंगन बिया के समय मुझे पैर पुजाई में दिया जाए इस प्रकार यह कंगन मुझे मिला था रसी टांग कर मैं फिर कुए की तरफ भागी देखा तुभे सामने से आ रहे थे उन्होंने यह कहकर कि यह तुम्हारे अलहडपन की दूसरी निशानी है कंगन मेरी तरफ बढ़ा दिया कंगन लेकर चुपचाप मैंने जेब में रख लिया और जल्दी जल्दी घर आई घर आकर देखा पती देव स्कूल से लोटे थे अम्मा जी बड़े क्रोध में उनसे कह रही थी देखा नई वहों के लच्छन एक घड़ा पानी भरने गई तो घंटे भर बाद लोटी और यहां पानी रख कर फिर दिवानों की तरह हुए की तरह भागी मैंने तो पहले ही कहा था शेहर की लड़की ना ब्याहो पर तुम ना माने बेटा भला यह हमारे घर निभने के लच्छन है और सब तो सब पर जमिंदार के लड़के से बात के बिना इसकी क्या अटकी थी यह इधर से भागी जा रही थी वह सामने से आ रहा था उसने जाने क्या इसे दिया और इसने लेकर जेब में रख लिया मुझे तो यह बाते नहीं सुहाती फिर तुम्हारी बहू है तुम जानो बिगाडो चाहे बनाओ मेरी तरफ उन्होंने गुसे से देख कर पुछा क्या है तुम्हारी जेब में बतलाओ तो मैंने कंगर निकाल कर उनके सामने रख दिया फिर डाट कर बोले वे यह उनके पास कैसे पहुचा मैंने डरते डरते अफराधनी की तरह आदी से लेकर अंत तक कुए पर का सारा किस्सा उन्हें सुना दिया इस पर अम्मा जी और पती देव दोनों ही की जड़किया मुझे सहनी पड़ी साथ ही ताकीद भी कर दी गई कि मैं अब उनसे कभी ना बोलू क्या पूछते हूँ उनका नाम हाई रहने दो मुझसे नाम ना पूछो उनका नाम जुबान पर लाने का मुझे अधिकार ही क्या है तुम्हें तो मेरी कहानी से मतलब है ना हाँ तो मैं क्या कह रही थी मुझसे कहा गया कि मैं उनसे कभी ना बोलू यदि यह लोग फिर कभी मुझे उनसे बोलते देख रहेंगे तो फिर कुशल नहीं मैंने दीन भाव से कहा मुझसे घर के सब काम करवालो परन्तु कल से मैं पानी भरने ना जाओंगी इस पर पती देव बिगड़ कर बोले तुम पानी भरने ना जाओगी तो मैं तुम्हें रानी बना कर नहीं रख सकता यहां तो जैसा हम कहेंगे वैसा करना ही पड़ेगा उसके बाद क्या बतलाओं की क्या क्या हुआ जियों जियों मुझे उनसे बोलने को रोका गया त्यों त्यों एक बार जी भर कर उनसे बात करने के लिए मेरी उतकंठा प्रबल होती गई किन्तु मेरी यह साथ कभी पूरी ना हुई वे जाते जाते एक दो बाते बोल दिया करते जिसके उत्तर में मैं केवल हस दिया करती थी लेकिन लोग यह भी ना सह सके और तिल का तार बन गया अब मुझ पर घर में अनिक प्रकार के अत्याचार होने लगे हर दो-चार दिन बाद मुझ पर मार भी पड़ती परन्तु मैं कर ही क्या सकती थी मैं तो उनसे बोलती भी ना थी और उनका बोलना बंद करना मेरी शक्ती से परे था उन्होंने मुझ से कभी भी कोई ऐसी बात नहीं कही जो अनूचित कही जा सके उन्हें तो शायद विधाता नहीं रोते हुऊ को हसा देने की कला सिखाई थी वे ऐसी मीठी चुट की लेते कभी हसी की बात भी करते तो इतनी सभ्यता से इतनी नपी तुली कि मैं चाहे कितनी दुखी हूँ चाहे कितने रंज में हूँ हसी आ ही जाती थी किन्तु धीरे धीरे मुझ पर होने वाले अत्याचारों का पता उन्हें लग ही गया उनके दयालो हिरदय को इससे गहरी चोट पहुची उस दिन अंतिम बार जब मैं पानी भरने गई वे खुए पर आया और मुझसे बोले मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ उनके स्वर में पीड़ा थी शब्तों में माधूरे और आँखों में ना जाने कितनी करुणा का सागर उमड रहा था मैंने आश्चर के साथ उनकी और देखा आज पहली ही बार तो इस प्रकारवे मेरे पास आकर बोले थे उन्होंने कहा पहली बात जो मैं तुमसे कहना चाहता हूँ वह यह कि मेरे कारण तुम पर इतने अत्याचार हो रहे हैं यदि मुझे पता चल जाता तो वे अत्याचार कब के बंध हो चुके होते दूसरी बात जो मैं तुमसे कहने आया हूँ वह यह कि आज से मैं तुम पर होते अत्याचार की जड़ उखाड कर फेक देता हूँ तुम खुश रहना मेरी अलहडरानी वे मुझे इसी नाम से बुकारते थे यदि मैं तुम्हें भूल सका तो फिर यहां लोट कर आऊंगा नहीं तो आज ही सदा के लिए विदा होता हूँ मुझ पर बिजली सी गिरी मैं कुछ बोल भी ना पाई थी कीवे मेरी आँखों से ओजल हो गए अब मेरी हालत पहले से ज़्यदा खराब थी मेरा किसी काम में जीना लगता था कलेजे में सदा एक आंगसी सुलगा करती परन्तु मुझे खुल कर रोने का अधिकार ना था अब तो सभी लोग मुझे पागल कहते हैं मैं कुछ भी करूं करने देते हैं इसलिए तो आज खुल कर रो सकती हूँ और तुम्हें भी अपनी कहानी सुना सकती हूँ किन्तु क्या तुम यह बता सकोगे कि वे कहा है मैं एक बार उन्हें और देखना चाहती हूँ मेरी यह पिला, मेरा यह उन्मात उन्हीं का दिया हुआ तो है यदि कोई सर्दय उनका पता बता दे तो मैं उनकी थाती उन्हीं को सौब दू यह थी कहानी थाती अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजेगा चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजेगा कहानी सुनने के लिए आपका धन्यवाद